इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Computer या तो फिर लैपटॉप में जो हार्ड डिस्क लगा हुआ है या तो फिर स्टोरेज डिवाइस है, आप उसे कैसे partition कर सकते हैं। अब partition होता क्या है कि जैसे कि आपके हार्ड ड्राइव है 500 जीबी का, ठीक है, तो वहाँ से अगर उसको दो भाग में हमको बांटना है, जैसे कि 300 जीबी और 200 जीबी में, अगर आपका partition एक ही है 500 जीबी तो कुछ इस तरीके का नज़र आएगा, अगर दो partition है तो कुछ ऐसा नज़र आएगा। तो यही होता है partition. अब इसे तीन भी बना सकते हैं, चार भी बना सकते हैं, वो आपको पे डिपेंड करता है। तो वो चीज़ कैसे होता है, तो सबसे पहले यहाँ पे आना है Computer स्क्रीन पे। जो भी चीज़ें Computer स्क्रीन पे यहाँ पे दिख जाएगा आपको माई पीसी, तो यहाँ पे माई पीसी या my Computer भी रहता है। तो, तो सिंपली इसको पहले डबल क्लिक करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख लेना है कि आपका partition कितना बना हुआ है। तो मेरा एक, दो, तीन और चार, चार partition बना हुआ है। और अभी हम इसको partition करने वाला है। ये जो चार सौ जी बी का है, तीन सौ निन्यानवे जी बी का है, इसको से हम सौ जी बी और हम इसे निकालना चाहते हैं, यानी इसको से चार सौ जी बी वाले से सौ जी बी का एक और partition बनाना चाहते हैं नया। तो अब इसके लिए क्या करेंगे, तो सिंपली इसे कट करना है और यहाँ पर माई पीसी जो है इसको पे राइट क्लिक करके यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा मैनेज का। हो सकता है आपका ऑप्शन यहाँ पे भी दिखे, इधर भी, तो मैनेज पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके के नज़र आएगा, एक पेज नज़र आएगा। तो पेज में आपको आना है डिस्क मैनेजमेंट पे, यहाँ ऑप्शन दिख रहा होगा डिस्क मैनेजमेंट, एक बार क्लिक करना है। डिस्क मैनेजमेंट पे जैसे ही क्लिक करोगे तो बस थोड़े ही देर के बाद कुछ यहाँ पे कुछ इस, इस तरीके के इंटरफेस नज़र आएगा। तो आप ये देख सकते हो ना कि चार सौ जी बी का देख सकते हो, यहाँ पे बता रहा है ई ई में। तो यहाँ पे देख लेना, पहले कन्फर्म हो लेना कि हमको कौन सा partition करना है। तो इधर है माई पीसी में, यहाँ पे ई है, यहाँ न्यू वॉल्यूम का इसका लेटर क्या है, ई है, तो कन्फर्म है कि हमको इसी का partition करना है। तो अब बैक आना है, अगर हमको इसे करना है तो देन यहाँ से सेलेक्ट करना है ऊपर में ई, सिंपली सेलेक्ट हो गया। अब इस पर ऊपर राइट क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऑप्शन मिलेगा, तो आपको फॉर्मेट पे नहीं जाना है इस हम वगैरह पे, तो आपको जाना है श्रिंक वॉल्यूम पे, ठीक है, श्रिंक वॉल्यूम पे जाना है, इसको पे ओके कर देना है। तो कुछ देर ये टाइम लेगा, उसके बाद ये अपने आप पे कुछ विंडोज ओपन होगा, आप यहाँ देख सकते हो। अब यहाँ पे इंटर करने के लिए कह रहा है, यहाँ पे क्या इंटर करना है कि, कि आप कितना जीबी का बनाना चाहते हैं। तो मैं एक्चुअल में बनाना चाहता हूँ सौ जीबी का, तो एक जीबी में होता है, लेकिन यहाँ पे इंटर करना है एमबी में, तो एक जीबी में दस सौ चौबीस एम बी होता है। तो हम क्या करते हैं ना कि जैसे आपको पचास जी बी का बनाना है तो आपको मल्टीप्लाई कर लेना है पहले कैलकुलेटर में दस सौ चौबीस इंटू फिफ्टी। तो यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करता हूँ दस सौ दस सौ चौबीस इंटू हंड्रेड, तो इंटू हंड्रेड करेंगे तो डबल जीरो और आ जाएगा। तो बस यहाँ पे श्रिंक कर देना है। जैसे ही श्रिंक पे हम ओके करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लेगा। आप यहाँ देख सकते हो कि एक नया वॉल्यूम यहाँ पे दिख रहा है, शो हो रहा है सौ जी बी का। लेकिन अगर मैं इसे जाता हूँ यहाँ पे तो कोई भी वॉल्यूम अभी न्यू में नहीं दिख रहा है, क्योंकि ये चीज़ आप यहाँ देख लो, ये जो ब्लैक पट्टी दिख रहा है यहाँ पे अनलोकेटेड है। कभी भी आपका ब्लैक पट्टी यहाँ पे दिखने लगे ड्राइव में तो समझ जाना कि वो चीज़ ड्राइव है। हो सकता है पेन ड्राइव में भी ऐसा कभी-कभी प्रॉब्लम आता है। तो इसे अनलोकेटेड है, इसे लोकेटेड करना है, हमको लोकेट करना है। तो इसको पे हमको राइट क्लिक करना है, जस्ट यहीं पे इसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे सेलेक्ट करना है तो ये रेकरिंग रेकरिंग सा आ रहा है, तो इसे राइट क्लिक करके न्यू सिंपल वॉल्यूम पे जाना है, ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीका का आएगा, तो नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट फिर से नेक्स्ट कर देना है। और देन यहाँ पे अगर कोई भी आपको लेटर सेलेक्ट करना है तो आप अपने मर्जी से भी कर सकते हो, मैं येस कर देता हूँ और फिर नेक्स्ट और एक बार और नेक्स्ट, फिनिश।